13.6 का क्वेश्चन नंबर वन अभी हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। सवाल तो देखो बहुत ही प्यारा और बहुत ही आसान सा है। तो देखते हैं इस पर्टिकुलर सवाल में आपको क्या गिवन इन्फॉर्मेशन दी है और आप कैसे काम करोगे। तो क्या बोल रहा है कि आपके पास एक cylindrical वेसल है, ठीक है, ओके, और उस पर्टिकुलर cylindrical वेसल का जो बेस है, उस बेस का जो सर्कमफरेंस है, वो सर्कमफरेंस आप लोगों को कितना दिया है, 132 सेंटीमीटर, है ना। अब पहले तो ये बताओ कि जो cylindrical वेसल होता है उसकी ये जो बेस होती है, इस बेस की शेप क्या होती है। तो मैडम कैसी बातचीत कर रहे हो, इस बेस की शेप तो सर्कुलर होती है। तो इसका मतलब आपको जो पर्टिकुलर क्वेश्चन में सर्कमफरेंस दिया है, ये सर्कमफरेंस बेसिकली आपको किस चीज़ का दिया है, सर्कल का सर्कमफरेंस दिया है, ठीक है। क्या ये बात समझ में आ रही है कि मैंने ऐसा क्यों कहा कि वो सर्कल का सर्कमफरेंस है? ओके, वी गॉट इट। तो अगर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के हम गिवन डेटा के बारे में बात करें तो गिवन डेटा क्या है कि फॉर cylindrical वेसल, हमारे पास जो cylindrical वेसल है उस पर्टिकुलर cylindrical वेसल का जो बेस है उसका बेस का आपको सर्कमफरेंस दिया हुआ है, ठीक है। तो सर्कमफरेंस किस चीज़ का, बेस का कितना दिया है, 132 सेंटीमीटर दिया है। और जब तुम छोटे बच्चे थे तो, तो तुमने बेसिक बेसिक फॉर्मूले पढ़े होंगे, area of circle equal to pi r square, circumference of circle is equal to two pi r, पढ़े हैं कि नहीं पढ़े? बिल्कुल पढ़े। तो circumference of base is basically your two pi r, ये भी आप लोगों का क्या है, टू पाई आर है, ठीक है। ये भी क्या है आप लोगों का, टू पाई आर. अच्छा, अब उसी पर्टिकुलर cylindrical वेसल की जो हाइट है, ये हाइट आप लोगों को कितनी दी हुई है, ये दी हुई है 25 सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पर हाइट मतलब एच, इसकी वैल्यू आपको दी है 25 सेंटीमीटर। अब बोल रहा है कि इस पर्टिकुलर वेसल की कैपेसिटी क्या है। कैपेसिटी का मतलब वो कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर अपने अंदर होल्ड कर सकता है। देखो ये पूछा है how many litres of water it can hold, तो यानी कि आपको ये निकालना है volume of that cylindrical vessel, है ना, volume of cylindrical vessel, capacity या फिर how much it can hold, ये सारे शब्दों का एक ही मतलब होता है कि आखिर उसका वॉल्यूम कितना है। डन, ठीक है। तो क्या हम लोग वॉल्यूम निकाल सकते हैं? तो बोलोगे एकदम वॉल्यूम निकाल सकते हैं। वॉल्यूम का तो फॉर्मूला ही होता है pi r square h. But यहाँ एक दिक्कत आ गई, क्या दिक्कत आ गई मैडम? यहाँ मुझे रेडियस की वैल्यू नहीं दी है, और जब मुझे रेडियस की वैल्यू ही नहीं दी है तो मैं कैसे निकालूंगी आप लोगों का वॉल्यूम? खुद सोचो। हाँ यार, ये बात तो सही है, जब मुझे रेडियस की वैल्यू ही नहीं दी तो मैं वॉल्यूम कैसे निकालूंगी? तो अब अगर कोई मुझसे ये पूछेगा कि मैडम आप वॉल्यूम के लिए आपको क्या लगता है क्या करें, तो देखो टोटल दो तरीके हैं, ठीक है। टोटल आपके पास क्या है, दो तरीके हैं। आप उन दो तरीकों से क्या कर सकते हो, आप अपने रेडियस की वैल्यू निकाल सकते हो। मैं आपको दोनों तरीके सिखा के दूंगी, बट पहले मैं पर्सनली अपना तरीका तुमको बता दूं, फिर मैं बाद में नॉर्मल तरीके में मूव करती हूँ, ठीक है। देखो हमारे पास गिवन डेटा में ये साफ साफ दिया है कि टू पाई आर इसकी वैल्यू होती है वन थर्टी टू सेंटीमीटर, बराबर। ये हमको पहले से दिया हुआ है, ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास गिवन है। अब इस गिवन इन्फॉर्मेशन से हम लोग क्या निकालेंगे, एक मिनट रुको यार, ऐसा लग रहा है थोड़ा सा क्रैक आ गया है, चलो बाद में देखेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसी पर्टिकुलर गिवन इन्फॉर्मेशन से हम लोग क्या निकालेंगे, रेडियस निकालेंगे। अब रेडियस निकालने के होते हैं दो तरीके। नॉर्मली एक बच्चा क्या करेगा, पाई की वैल्यू यहाँ पे twenty two by seven put करेगा, आर को एज it is रखेगा, यहाँ पे वन थर्टी टू आएगा, फिर वहाँ पे सारे टर्म्स को उस तरफ शिफ्ट करेगा, one thirty two multiply by seven upon में टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी टू, फिर वो ट्वेंटी टू के टेबल से काटेगा तो ये ट्वेंटी टू वन ज़ा और ये ट्वेंटी टू सिक्स ज़ा, ये टू वन ज़ा और ये टू थ्री ज़ा। तो उस बच्चे का यहाँ से बड़े ही प्यार से रेडियस की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, ख़त्म। और जैसे ही उस बंदे का रेडियस आ जाएगा वो तुरंत क्या करेगा, आप लोगों का वॉल्यूम कैलकुलेट करेगा उस cylindrical वेसल का कि आखिर वो जो cylindrical वेसल हाथ में है उसका वॉल्यूम कितना है, तो जो कि होगा pi times of R square H बराबर। अगेन वो पाई की वैल्यू को twenty two by seven put करेगा, आर की वैल्यू ट्वेंटी वन आई है तो twenty one into twenty one आएगा, हाइट की वैल्यू यहाँ पे कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, ट्वेंटी फाइव। बस अब सादी सिंपल सी कैलकुलेशन, सेवन वन ज़ा सेवन थ्री ज़ा, ठीक है, अच्छा बढ़िया है। Twenty two into three that will be sixty six, twenty one into twenty five, ठीक है, आप चाहो तो टुकुर टुकुर इस तरीके से twenty one multiply by twenty five ये वाली टेक्निक से निकाल सकते हो। कितना आ जाएगा इधर एंडिंग में five, twenty one into two forty two, forty two plus five forty seven, so इसका आंसर होगा फोर सेवेंटी फाइव, ठीक है। चॉइस आपकी है, आप कैलकुलेशन कैसे भी करें, अच्छा सॉरी my mistake यहाँ पे, हाँ चॉइस आपकी है, आप कैलकुलेशन कैसे भी करें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट uh, खैर आंसर आने से हमको मतलब होना चाहिए, ठीक है, ओके। तो ये आ गया। अब sixty six multiply by five twenty five कर लो तो यहाँ से आपका वॉल्यूम आ गया three four six five zero, कितना यूनिट क्या होगी? तो देखो जो रेडियस है उसकी यूनिट सेंटीमीटर है। क्यों? क्योंकि जो सरकमफ्रेंस और हाइट थे उनकी भी यूनिट सेंटीमीटर थी। तो यहाँ से मेरा पास जो वॉल्यूम आया ये सेंटीमीटर क्यूब में आया। बट क्वेश्चन वाले ने मुझसे क्या कहा है कि मुझे आंसर लीटर्स में रिपोर्ट करना है। ठीक है, मुझे आंसर किसमें रिपोर्ट करना है? लीटर्स में। तो मैं मेरे आंसर को लीटर्स में किस तरीके से रिपोर्ट करूँ यार, बताओ। तो ये बात हम लोगों को बहुत ही अच्छे से पता है कि जो सेंटीमीटर क्यूब होता है ना, सेंटीमीटर क्यूब को ही एमएल कहा जाता है। सेंटीमीटर क्यूब को ही क्या कहा जाता है? एमएल कहा जाता है। यानी कि आपका जो ये आंसर आया है three four six five zero centimetre cube, ये बेसिकली आपका three four six five zero क्या है? एमएल है। ठीक है, अच्छा। और जब एक बार आपका क्वेश्चन एमएल में कन्वर्ट हो गया, क्या एमएल से लीटर में जा सकते हैं? बिल्कुल जा सकते हैं। इसको अगर मैडम आप डिवाइड बाय थाउजेंड कर देंगे तो डिवाइड बाय थाउजेंड होने से आपका जो आंसर है one litre is equals to कितना आ जाएगा? थाउजेंड आपका एमएल के बराबर आ जाएगा। ठीक है, तो ये one litre equal to thousand M L. फिर अगर हम लोग पूरा कैंसिलेशन वगैरह कर दें तो thirty four point six five कितना लीटर, ये हमारा आंसर होगा। और बस यही चीज़ हम लोगों को अपनी लास्ट लाइन में रिपोर्ट भी करनी है कि देयरफॉर आपके पास जो वेसल है वो कितना होल्ड कर सकता है, can hold thirty four point six five litres और वाटर। ख़त्म हो गई हमारी कहानी। ठीक है, अच्छा अब कई लोगों का इसमें डाउट होता है कि मैडम यहाँ पे तो देखिए आपको इन्फॉर्मेशन दी हुई थी, ठीक है, क्या कि thousand centimetre cube one litre के बराबर होता है, राइट? तो हाँ होता है, आपने वो क्यों नहीं यूज़ की? तो यार मैं क्यों यूज़ करूँ उसको फालतू के? मैं हमेशा मेरी टेंडेंसी यही होती है कि एमएल से उसको लीटर में कन्वर्ट करना, है ना। तो मैं पहले एमएल में आ जाती हूँ सेंटीमीटर क्यूब से और उसके बाद हम उसको लीटर में कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, बस ख़त्म। तो चॉइस आपकी है, आप डायरेक्टली भी कर सकते हो या फिर इनडायरेक्टली भी। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पर देखो, आ, मैंने जो स्टार्टिंग में रेडियस निकाला था, मैंने ऐसे भी मैं कैलकुलेशन कर सकती थी। कैसे मैडम? देखो नोट, लेकिन मैं जानती हूँ कि तुम लोग इस मेथड को ज़्यादा पसंद नहीं करोगे, अरे मैडम कौन इतना झकझक करे। खैर देख लो एक एक बार। Two pi r equal to one thirty two. So मैंने यहाँ पे आर को वैसे का वैसे ही रखा, वन थर्टी टू को वहाँ डिवाइड में ले गई और पाई को भी वहाँ डिवाइड में ले गई। सो देयरफॉर मेरे से आर की वैल्यू कितनी आई, सिक्सटी सिक्स अपॉन पाई ये। और अब जब मुझे वॉल्यूम कैलकुलेट करना होता तो मैं वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या लगाती, पाई आर स्क्वायर एच. तो मेरा पाई वैसे का वैसे ही रहता, आर के स्क्वायर की जगह सिक्सटी सिक्स अपॉन पाई का स्क्वायर इंटू एच, ये इस तरीके से।
ठीक है, फिर उसकी कैलकुलेशन करते वगैरह वगैरह। बट मैं जानती हूँ कि इस तरीके का रेडियस तुम लोगों को ज़्यादा पसंद नहीं आएगा, सो देयरफॉर तुम लोग प्रॉपर तरीके से अपना पूरा काट पीट करके ही रेडियस कैलकुलेट करना। तो याद रखना इसकी जो बेस है वो कौन सी शेप की थी, सर्कुलर शेप की थी। कल को क्वेश्चन को ट्विस्ट करके भी दिया जा सकता है कि एक क्यूबॉइड है तो क्यूबॉइड की बेस कौन सी शेप की होती है, रेक्टेंगल, या फिर एक क्यूब है तो उसकी शेप कौन सी होती है, उसका बेस का शेप क्या होता है, स्क्वायर। तो ऐसे केस में आपको उन स्क्वायर का या उन रेक्टेंगल का पेरीमीटर दिया जा सकता था ताकि आप उनसे चीज़ों को कैलकुलेट करो और फिर आगे सॉल्व करो। डन। तो बस यहीं पे हमारा ये सवाल ओवर होता है। अच्छा, एक बात और ध्यान रखें, क्वेश्चन cylindrical वेसल के लिए दिया था, कल को कोनिकल वेसल के लिए भी दिया जा सकता है, क्योंकि कोनिकल का भी तो बेस सर्कुलर ही होता है ना।